तीस चन्वरी को एन्सीपी के राश्ट्री प्रवक्ता नवाब मलिक बुलन शहर पहुँचे और एन्सीपी, सपा, आरेलडी गटबंधन में पार्टी के अनूप शहर विधान सबाशेत्र से प्रत्याशी केके शर्मा के लिए डोर टू डोर प्रचार किया इससे पहले उन्होंने एक पेस्वारता को संबोधित किया और केंद्र की मोदी और योगी सरकार पर गंभीर सवाल उठाए महात्मा गांधी शहीरी दिवस पर उन्होंने कहा कि गांधी विचार है गोटसे में उनका शरीर भले ही खत्म किया हो लेकिन उनके विचार हमेशा अमर रहे दे केंद्र एवं प्रदेश की सत्ता धारी पाटी पर उन्होंने गोडसे की मानसिक्ता को सरक्षट देने और उसके विचारों को आगे बढ़ाने का आरूप लगाया उन्होंने कहा कि सत्ता में बैठे लोग मचपूरी में बापू का नाम लेते हैं जबकि पीट पीछे गोडसे की विचारधारा को बढ़ाते हैं उन्होंने जन्ता से अपेल की कि बिजेपी लोगों को धर्म और जाती में बाट कर द्रूवी करण की कोशिश कर रही है लेकिन जन्ता को इस बार धर्म जाती से उपर उठकर किसानों, नौजवानों, महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर वोड डालना है उन्होंने कहा कि देश की जन्ता आज विकल्प जाती है और राश्च्रवादी पाटी पूरे देश में बेजेपी का विकल्प तयार कर रही है और उतर प्रिदेश का गटबंदन इसी कोशिश का ही हिस्सा है राश्ट्रवादे युवा कॉंग्रेस के राश्ट्रे अध्यक्ष धीरज शर्मा ने मीडिया को सम्मोधित करते हुए कहा कि लोगों ने मन बना लिया है कि बेजेपी को वोट नहीं दे रहा है गडबंदन के साथ ही लोग जाएंगे यहां हर कोई घड़ी के साथ जाएगा आज के इस प्रेश्वारता में उपस्तित राश्ट्वादी कॉंग्रेस पर्टी के अनूप शहर के प्रत्यासी के के शर्मा जी नैशनलिस्ट यूग कॉंग्रेस के राश्टी अद्रेक धिरेश्ट शर्मा जी हमारे नेता कुषपेंदर मलिक जी समाजवादी पार्टी के नेता हुसेन खान साहभ राश्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के महाराश के प्रवक्ता संजित अठकरी जी और सभी पत्रकार साथियों, सबसे पहले आज 30 जन्वरी महत्मा गांधी जी की पुननितिती है, मैं बापु को आदरण जली अर्पित करता हूँ, निश्चित रूप से आज की दिन महत्मा गांधी की हत्या की गई थी, जिन विचार धरण के मानने वाले लोगों ने बापु की हत्या की, उन्हें लगा कि बापु की हत्या के बाद, बापु के विचार पूरी तरह से देश दुनिया से खतम हो जाएंगे, लेकिन उन्हें ये पता नहीं था कि महत्मा गांधी बेक्ती नहीं विचार है, और भले उनकी हत्या की गई हो, लेकिन बापु के विचार देश दुनिया में आज भी जीवित है, कुछ लोगों को मजबूरी बस बापु का नाम लेना पड़ता है, और बापु के नाम लिए बिना राजनिती चल नहीं सकती, इसलिए मजबूरी बस बहुत सारे दल बहुत सारे नेता बापू का नाम लेते हैं लेकिन बापू के विचार को सरासर ना कारने का काम सत्ताधारी पार्टी जो देश में है राज्य में है उसे ना कारती है लेकिन फिर भी गापू के विचार को खतम नहीं कर सकते ये भी उन्हें मानने हैं निश्चित रूप से जिस तरह ती देश में उत्तर प्रदेश में खास करके है देश की जनता तरस्त है केंद्र और राजी की सरकार से और इन पाँच राज्यों के चुनाव में जब दस मार्च की दिन नतीजे आएंगे तो सारा गुष्चा पाँचों राज्य में जिस तरह की परस्ति है खास करके उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा जहां पे आज भारती जनता पाट की सरकारे हैं निश्चित रूप से जनता गोवा में सत्ता परिवर्तन करना चाती है, जनता उत्तराखंड में सत्ता परिवर्तन करना चाती है और खास करके उत्तर प्रदेश में भी जनता सत्ता परिवर्तन करने के मूड में है जिस तरह से मोदी जी के लगवग आठ साल का कारेकल बीद गया योगी जी का पांच साल का कारेकल बीता है सबसे बड़ी समस्या इस देश में दो वर्क सबसे ज़्यादा परिशान है किसान और नौजवान किसानों को लेके बीजेपी अलग अलग दावे करते रही के 2022 में किसानों की आयद दुगनी करने का काम किया जाएगा लेकिन आयद दुगनी तो नहीं हुई किसानों के माल की लूट लगातार इस देश में जारी है जो खाद है उसकी कीमत बढ़ा दी गई बोरा में 50 किलो की जगा खाद 45 किलो का बोरा बना दिया गया लगातार डीजल के दाम बढ़ रहे हैं ट्रक्टर हो पंप चलाने के लिए किसानों को लूटा जा रहा है कहा जा रहा है कि किसान सम्मान निधी द्वारा किसानों को दो-दो हजार रुपे दिया जा रहा है लेकिन जितना पैसा केंद्र सरकार खाद की कीमत बढ़ा के वसूल रही है जितना पैसा डीजल की कीमत बढ़ा के लूटा जा रहा है वो किसान सम्मान निधी से दस गुना ज़्यादा किसानों को लूटने का काम किया जा रहा है आमन तर्ण है अनुक शहर विधानसवा निर्वाचन शेत्र के नौजवानों के लिए कि तीस और चालिस गाओं के बीच में एक हैवी इंडिस्ट्री लगाई जाएगी और अनुक शहर विधानसवा निर्वाचन शेत्र के नौजवानों को रोजगार के लिए दिल्ली, मंबई, कलकत्ता, चंडीगाड तो बहुत दूर है बुलंग शहर भी रोजगार तरास करने के लिए जाना ने पड़ेगा उनको उनका रुजगार उनकी घर में मिलेगा और उनको यह नहीं, उनके रिस्तजारों को भी वही मिलेगा यह पहरी प्यात्मिता हमारी है और दूसरी प्यात्मिता यह है कि जो हमारे किसान भाई है उनकी उपसकों जिस तरके से की आवारा पसू नर्ष्ट कर रहे हैं हम इसके समचित ववस्ता करें यह दो हमारे प्रुमुक प्राप किसा है देखे हम लोग आज उत्तर प्रदेश में गुम रहे हैं अजिस तरफे अनुप शहर में घर घर में युवा बेरोजगार है निराशा की ओर बढ़ रहा है उत्तर प्रदेश की सरकार हो या केंदर की सरकार हो युवाओं के लिए रोजगार देने का किसी ने भी काम नहीं किया है और मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बनेगा आने वाले समय में और इस सिलेक्शन में युवा जाग चुका है और अब इस सरकार को बदलने का फैसला करें पूरे देश का और पूरे प्रदेश का हम सब लोग देख रहे हैं सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी का है ज़्याद उपर हो जाए वो महिला सुरक्षा की बात करें या किसानों की बात करें लोग इनसे परिशान है यहां की जंता बदलाव चाती है और मुझे पूरा यकीन है कि यहां के लोग केके शर्मा जो सयुक परत्याशी है आरेलडी समाजवादी पार्टी और रास्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के उनको जिता के वो विदान सभा भेजने का मन बना चुकी है